हाई गाईज में आप तुनाप सुदेक्टर आपपी के चैनल दिपतों शील को दोस्तों आप में से काफी सारे लोगों का मुझे रिक्वेस्ट आया है कि पेज नौट इलिजिबल इशू कैसे हटेगा ये क्यों आ रहा है बहुत सारे पेजों पे एक साथ एक ही दिन में आ र जो के अभी आप लोग अगर मोबाइल से जाके देखते हो तो दिखने के लिए मिलता है मगर पीसी या लैप्टॉप से देखते है तो देखने के लिए नहीं मिलता है इसलिए मैंने स्क्रीनशॉट लिया है ताकि आप लोगों को पहले एक्स्प्रेइन कर दूँ ये नहीं हटेगा तो फिर पेज इलिजिबल रहते हुए भी मॉनेटाइज नहीं होगा यहीं आपका कहना है तो दोस्तों यह जो अभी पेज आप लोगे सामने है इस पेज का भी कुछ इसी प्रकार का इशु आया है और यहापे लिखा हुआ है आवा टेकनोलोजी डिटर्मा है मॉनेटाइजेशन देगा और यहाँ पर लिखा हुआ है कीप शेरिंग कंटेंट फॉलो आवर पार्टनार मॉनेटाइजेशन पॉलिसी एंड एपलाई एगें लेटर इसका क्या माजरा है सर यह कैसे जाएगा कॉंटेन मॉनेटाइशन पॉलिसी से कैसे हम लोग पर यहाँ पर देख सकते हो नो मॉनेटाइजेशन वाइलेशन यानि की पेज पेडरासल कोई भी पॉलिसी वाइलेशन नहीं है और जैसे की आप लोग कहते हो ओवर व्यू पर जाके आप लोगों दिखा देता हूँ कि आप कहते हो इलिजीबिलिटी पर जाके अगर इंस् 100% complete है और यहां पर जो mobile device पर हम देखते हैं इसी चीज़ को तो हमें यहां पर जादा option दिखाता है सिर्फ follower नहीं सिर्फ minute views नहीं और सिर्फ active वीडियो नहीं साथ में यह दो चीज़ भी दिखाता है your reside in eligible country तो हम eligible country पर तो रह रहे हैं फिर page not eligible क्यों दिखा रहा है तो यह mobile से पता चलता है जैसे mobile device से open करके देखते हैं तो बताते है content monetization policy और जैसे desktop पर आके हम लोग चेक करते हैं या laptop से चेक करते हैं तो यहां पर तो दरसल कोई policy issue नहीं दिखाता है कोई भी partner management policy content management policy issue नहीं दिखाता है मगर जैसे हम policy issue पर क्लिक करके और बाजू में पर क्लिक करते हैं तो यहां पर जरूर हमें देखने के लिए मिल जाता है page not eligible और इसी के बज़े से दोस्तों हम monetization के लिए apply भी करते हैं stream at के criteria complete होने पे तो हमारा monetization जो है वो हो नहीं रहा है यही information बंद हो जाएगा तो यह ऐसा होता नहीं यह दरसल दोस्तों अभी निया निया इश्व आया हुआ है और साब साब देख सकते हो यह Facebook के technology determine करते है यानि कि technology को लगता है Facebook का AI को robot को लगता है algorithm को लगता है कि आपके page पे ऐसा कुछ है जो के eligible नहीं है इसलिए page not eligible कर देता है और Facebook कहता है आने वाले समय पे आपके page को approve नहीं किया जाएगा जिससे आप लोग परेशान हो मगर यहाँ पे यह नहीं कहा गया है कि यह issue आने पर आपका monetization को हम बंद कर देंगे रत कर देंगे अगर ऐसा होता तो यहाँ पर यह जो आभी देख रहे हो monetization able है monetization able है green tick है वो नहीं होता तो इससे हमें साफ साफ पता यह चल रहा है यह दरसल हो सकता है एक glitch है एक error है एक bug है जिसका कोई असर हमारे page पे हो नही पेज से page monetize है green tick है subscription से monetize branded content tagging से monetize है start से monetize है और साथ में live से भी monetize है performance bonus से भी monetize है और साथ में ads on real से भी monetize है इसका साफ साफ मतलब है facebook पे जितने भी monetization tool है वो सारे tool monetize रहता है यह issue आने के बाबजूद page पे यानि कि page not eligible करके our technology determine जो issue अभी आ रहा है यह दरसल एक bug है एक glitch है और यह automatically ठीक होगा हम कुछ भी करके इसको ठीक नहीं कर सकते है maximum जो हम कर सकते है एक report कर सकते है facebook को उस report के उपर facebook देखेगा तो जरूर इस issue को जल से जल ठीक करेगा मंगर यह report होना परेगा bulk पे और bulk पे चीजों को करने के लिए आप सभी का एक responsibility बनता है कि आप लोग report करो bulk पे रिपोर्ट जाएगा तो bug glitch जो है वो जल्दी fix होता है इसके लिए आपको क्या करना है page पे जाना है setting पे जाना है help and support पे जाना है और फिर report पे click करके report करना है simple तरीका है feedback देना है अगर दोगे तो यह issue ठीक हो जाएगा उपर से page not eligible आने के बज़े से आपके page के monetization पे कोई effect नहीं परता है अगर परता तो अब तक यह page का monetization रद हो जाता यह page जो है पैसा income नहीं करता मगर यह page अच्छा का सा revenue generate कर रहा है daily basis प्यार्णिंग हो रहा है इसके उपर इसके बज़े से कोई दिक्कत का सामना नहीं करना बाकी रहा page can't approve at this time यह जो अभी एक हुआ है कि pages अप्रूब नहीं होगा यह issue आने पे आप लोगों के मन में यह doubt पैदा हुआ है और आप लोगों को लग रहा है यह issue जो है वो content monetization policy के बज़े से ही हो रहा है तो मैं यहाँ पे एक चीज़ clarify करना चाहूंगा कि यह जो issue है इसके बज़े से monet monetization approval बन नहीं हुआ है क्योंकि last हमने देखा है नमेंबर एंड से ही बहुत सारे monetization करने की कोशिश पर कोशिश किया जा रहा है और हर एटम जो है reject हो रहा है Facebook के तरफ से या फिर pending परा रहता है या फिर approve करता ही नहीं यह स्थिती अभी काफी time तक चला मगर कुछ दिन पहले मैंने एक update दिया पता नहीं आप लोगों ने देखा होगा या नहीं देखा होगा कि अभी Facebook monetization approval देना शुरू किया यह Facebook के तरफ से अटक के रखा गया था monetization approval को और Facebook से जब मैंने backend में बात किया तो Facebook बोलता है इतना जादा monetization के लिए apply किया गया है कि Facebook के review system को process करने में time ल अलग जाता है तो सारे चीजों को मदनजर रखते हुए मैं एक conclusion पर पहुशता हूँ कि page not eligible के बज़े से content approval नहीं देगा या page monetization नहीं करेगा वैसा कोई भी बात नहीं है यह logic को मैं खारिज करता हूँ साथ पर यह अगर content monetization policy का issue आता है तो वो page not eligible के बज़े से आप लिए रहा है तो वो doubt को भी मैं खारिज करता हो अगर content monetization policy का issue है तो आप जाओ अपने page के अंदर और अच्छे से देखो facebook का content monetization policy क्या कहता है और उसके again जाके कहीं आपने page पे content तो नहीं डाला अगर उसके again जाके आपने content डाले हो जैसे sexual content डाल दिया या फिर कोई भी graphics violence डाल द जो के एडवरेजर friendly नहीं है false news डाल दिया जो के असल में है ही नहीं मगर आपने डाल दिया reuse content यूज कर दिया copyrighted content यूज कर दिया ये सारे तमाम चीजे content monetization policy पे आएगा और उसका बज़े से हो सकते है आपका page का monetization policy रहने के बज़े से आप सारे criteria complete होने के बाद भी apply नहीं कर पा रहे हो in stream ads के लिए तो ये जो reason है वो genuine है इसी के बज़े से बहुत सारे page का monetization के लिए apply करने का option नहीं आता बाकी आप लोग का ये वाला issue है तो attention मत करो इसके बज़े से content monetization policy का कूछ भी issue नहीं आया है और इसके बज़े से आपका monetization रद भी नहीं होगा इसी note page video को क वीडियो पसंद आया है दावा के लाइक कर देना को भी दोस में चल पे नहीं नहीं आयो चैनको दर स्क्राइब करना मिल तो आगले वीडियों साथ तक आपला खुश रहो आब आद रहो और मैं में वोग नाम कर दोस्तों बाइ